2D echocardiogram cardiography test होता क्या है, ये टेस्ट कैसे किया जाता है, टेस्ट करने से पहले आपको कौन-कौन सी बातों का ध्यान रखना है, टेस्ट की रिपोर्ट कैसे आप समझें और कितना खर्चा आता है इस टेस्ट के बारे में और इस टेस्ट से आपको क्या-क्या पता चलता है, मैं पूरी जानकारी इस वीडियो में दूंगा। हमारा heart को देखा जाता है, यानी उसकी लंबाई चौड़ाई और यानी एक तरह से बाहर से स्ट्रक्चर को भी देखा जाता है और heart के अंदर की स्ट्रक्चर को भी देखा जाता है। जैसे प्रेगनेंसी में अल्ट्रासाउंड करते हैं बच्चे का माँ के पेट में देखने के लिए, वैसे ही हमारे छाती के अंदर जो heart है वो बाहर से हम एक प्रोब लगा के हम अंदर की एक स्ट्रक्चर देखते हैं। heart को बाहर से भी देखते हैं और heart के अंदर भी हम देखते हैं, इसलिए इसको echocardiography बोलते हैं। यानी एक ग्राफ यानी एक पिक्चर क्रिएट कर रहे हैं हम heart की। तो जो अल्ट्रासाउंड मशीन होती है, जैसे प्रेगनेंसी में उससे देखते हैं, वैसे ही इसको उसी अल्ट्रासाउंड मशीन से इसको देखते हैं heart को। इसमें क्या-क्या देखते हैं heart के अंदर, एक heart की बनावट, सबकी heart की बनावट सेम होती है, बस थोड़ा सा माइनर डिफरेंस होता है लंबाई चौड़ाई का, क्योंकि मैं अगर छोटा हूं तो मेरा थोड़ा सा heart छोटा होगा, किसी की हाइट ज़्यादा है, शरीर लंबा चौड़ा काठी है तो उसका heart थोड़ा सा बड़ा होगा। बाकी उसकी जैसे बाहर की स्ट्रक्चर कैसी है, उसके अंदर जो चार चैम्बर हैं, सबके चार चैम्बर होंगे, उनकी दीवारें किसका क्या काम है, उनसे कौन-कौन से धमनियाँ और वैन निकलती हैं, वो पूरा सबका सेम होता है। तो सबसे पहले हम बाहर से स्टार्ट करते हैं। heart की जो दीवारें हैं वो मसल्स की बनी होती हैं, तो उनको देखते हैं। और इन मसल्स के अंदर पेरिकार्डियम एक फ्लूइड होता है, थोड़ा सा पानी भरा रहता है दो मसल्स के बीच के अंदर, क्योंकि heart हमारा जो कॉन्ट्रैक्ट और फैलता और सिकुड़ता है, heart हमारा फैलता और सिकुड़ता है, यानी heart हमारा जो ब्लड का पंप करता है, तो दो दीवारों के बीच में घर्षण ना हो, इसलिए वो पानी की यानी फ्लूइड की मात्रा को भी देखा जाता है 2D echo से। बाहर से उसकी जो दीवारें हैं कहीं वो मर तो नहीं है, यानी कार्डियक अरेस्ट यानी heart अटैक आ चुका है। अगर पहले से heart अटैक आ चुका होगा, वो दीवार है ना वहाँ कहीं ना कहीं मर्त होगी, तो जो दीवार मर्त हो गई वो कॉन्ट्रैक्ट नहीं हो रही होगी, या वहां से कॉन्ट्रैक्ट, जैसे मेरा हाथ कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है और मेरी एक अंगुली खराब हो गई, तो यानी ये तो सब कॉन्ट्रैक्ट हो रहे हैं पर अंगुली कॉन्ट्रैक्ट नहीं हो रही, यानी उस चीज़ को हम देख सकते हैं कि इससे पहले heart अटैक आ चुका है या नहीं आ चुका। फिर हम बात करते हैं अंदर की स्ट्रक्चर। heart के अंदर चार चैम्बर पाए जाते हैं, यानी चार चैम्बर, दो ऊपर के चैम्बर होते हैं, दो नीचे के चैम्बर होते हैं। ऊपर के चैम्बर से नीचे ब्लड आता है और वो नीचे के चैम्बर से एक ब्लड हमारे लंग्स में, फेफड़ों में भेजती है शुद्ध करने के लिए, और एक भेजती है हमारे शरीर में, पूरे शरीर में भेजती है। तो ये ब्लड उन नलियों में जाता है पर नलियों से वापस नहीं आता। क्यों? क्योंकि दोनों नलियों में एक वाल्व लगे रहते हैं। जैसे पानी को हम वाल्व बंद कर देते हैं, जिधर हमें भेजना होता है वैसे भेजते हैं। तो heart जैसे वो कॉन्ट्रैक्ट करता है तो वो ब्लड को कहाँ भेजता है? उन नलियों में भेजता है। तो नलियों में वाल्व लगा रहता है। heart के चार चैम्बर हैं, ऊपर वाले चैम्बर और नीचे वाले। ऊपर वाले और नीचे वाले के बीच में भी वाल्व होते हैं, यानी चार चैम्बर होते हैं और चार वाल्व होते हैं। इन वाल्व से ब्लड का हमारा एक सर्कुलेशन होता है, एक डायरेक्शन में जाता है। तो ये वाल्व में कोई प्रॉब्लम होगी तो जिस तरह से वो ब्लड आ रहा है और उसको फिर नीचे वाले heart धमनियों में भेज रहे हैं, तो कहीं ना कहीं अगर वाल्व में प्रॉब्लम होगी तो वो ब्लड का फ्लो ढंग से जाएगा नहीं, और जाएगा तो वो वापस भी आ जाएगा क्योंकि अच्छे से वो बंद नहीं होंगे। तो यानी हमारी वाल की स्ट्रक्चर को देखा जाता है। heart हमारा लाइफ लॉन्ग चलता रहता है, तो चलते हुए हमें देखते हैं कि ब्लड जैसे जाना चाहिए वैसे जा रहा है नहीं जा रहा, यानी पूरे हमारे ओपन हो रहे नहीं हो रहे, या वो बंद पूरे हो रहे नहीं रहे। अगर वो बंद नहीं होंगे अच्छे से तो ब्लड एक बार जाएगा फिर वापस उससे आएगा। तो ये चीज़ चारों heart की जो वाल्व को देखा जाता है, वाल में कैल्शियम डिपोजिशन, वहाँ और कोई प्रॉब्लम है वो सारा देख लिया जाता है, क्योंकि कैल्शियम डिपोजिशन या और कोई बीमारियां होती हैं उससे वो अच्छे से खुलना और बंदना होना आ, सही नहीं होता उनका। फिर आता है heart की जो दीवार होती है उनको देखा जाता है। दीवार में जैसे मोस्टली एक बच्चों का किया जाता है, उनकी सांसें फूलती हैं या उनका शरीर नीला पड़ता है और लंग्स की कोई प्रॉब्लम नहीं है तो heart पे शक जाता है कि heart हमारा आ, में कहीं छेद तो नहीं है, क्योंकि एक साइड अशुद्ध ब्लड होता है heart के अंदर, एक तरफ होता है शुद्ध ब्लड होता है। तो अशुद्ध और शुद्ध कहीं मिल तो नहीं रहे, मिलेंगे कैसे? heart की दीवारों में छेद होगा। माँ के पेट में जब बच्चा होता है तो उनकी दीवार में छेद होता है, क्योंकि बच्चा सांस नहीं लेता माँ के पेट के अंदर, तो वो माँ शुद्ध करती है इसलिए उसके छेद होता है, और वो छेद बंद ना हो तब बोलते हैं कि बच्चों में दिल में छेद है। तो वो दिल में छेद देखने के लिए मोस्टली जो न्यूबॉर्न होते हैं, एक महीना दो महीना एक दो साल का पता चलता है कि यार इसका शरीर नीला पड़ रहा है, इसकी सांसें फूल रही है, तो उस कंडीशन में डॉक्टर echocardiogram या 2D echo जो है वो सेम ही है, उसको देखा जाता है, यानी उसकी दीवारों का देखा जाता है कि उनमें कोई प्रॉब्लम तो है नहीं है। कई बार क्या है, हमारे heart की साइज बढ़ जाती है, उसको बहुत जोर लगाना पड़ता है, आपकी बीपी हाई रहती है, आपको और बीमारियां हैं, उस वजह से वो heart को क्या है, ब्लड भेजने के लिए बहुत ज़्यादा जोर लगाना पड़ता है। जो लेफ्ट साइड का वेंट्रिकल है उसको जोर लगाना पड़ता है, क्योंकि वही हमारे पूरे शरीर में ब्लड भेजता है। तो वो जोर लगाता है तो उसका धीरे धीरे साइज बढ़ना स्टार्ट हो जाती है, क्योंकि उसको बहुत ज़्यादा जोर लगाना पड़ रहा है। तो मसल्स हमारी, जैसे हम जिम जाते हैं और हम एक्सरसाइज करते हैं, वैसे हमारा heart एक्सरसाइज करता है, उसकी साइज बढ़ती है। तो देखा जाता है कि हमारे सर heart की दीवारों की कहीं मोटाई तो नहीं बढ़ रही, उस चीज़ को भी देख लिया जाता है। वहीं नेक्स्ट पॉइंट आता है कि जो heart की अंदर जो छोटी छोटी ब्लड वेसल्स होती हैं उनमें बोलते हैं ना कि ब्लॉक हो रखी है, है ना, जो कोलेस्ट्रॉल जम जाता है, एक प्लग बन जाता है, तो वो 2D echo से नहीं देखा जाता कि किस आर्टरी में कहाँ ब्लॉकेज है, वो तो एंजियोग्राफी से ही देखा जाता है। एंजियोग्राफी kaise hota hai उसका ऑलरेडी मैं वीडियो बना चुका हूँ, आपको आई बटन में भी लिंक मिल जाएगा और लास्ट में भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आपको लिंक मिल जाएगा। heart का वाल, उसकी बाहर से स्ट्रक्चर, अंदर से स्ट्रक्चर, और ये सब तो स्ट्रक्चर के बारे में देखा जाता है। एक चीज और देखी जाती है कि जो heart है यानी वो कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है, ब्लड को फेंक रहा है। देखो अगर हमारे ब्लड में जितना ब्लड आया उसको हमने मान लिया 100 परसेंट, उसमें से जितना ब्लड उसके पास आता है उसमें से 60% ब्लड वो एक बार में फेंक दे देता है हमारे शरीर में, यानी हमारी जो धमनियां हैं उनके अंदर भेज देता है। यदि वो 60% से कम भेज रहा है, जैसे पचपन, पचपन से अगर कम भेज रहा है तो इसका मतलब हमारा heart अच्छे से काम नहीं कर रहा, यानी आपकी पानी की जो मोटर है वो पानी बहुत मरे मरे फेंक रही है, हल्का सा आ रहा है, एक आ रहा है फुल फ्लो से आ रहा है, तो यानी आपका ब्लड ही तो है जो पूरे शरीर में ब्लड भेजता है। तो उसके बोलते हैं कि वो कलर डॉपलर है ना, यानी heart की कलर की स्ट्रक्चर को देखा जाता है, जहां जहां वो ब्लड जाता है उसको देखा जाता है, तो वो heart में से ब्लड कितना फेंक रहा है। अगर हमारा जो लेफ्ट वेंट्रियम जो heart का है वो ब्लड हमारे शरीर में भेजता है, तो वो अगर पूरा ब्लड नहीं भेजेगा तो हमारे शरीर को पूरा ब्लड मिलेगा ही नहीं, तो वो आपकी सांसें फूलेंगी, हैं, आपकी धड़कनें तेज हो जाएंगी, यानी heart बीट बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी और आपको थोड़ा सा चक्कर आना भी स्टार्ट हो जाते हैं। कई बार एकदम से खड़े होंगे तो आपका बीपी लो हो जाता है, आपकी बहुत सी प्रॉब्लम आपको धीरे धीरे आपके साथ होती हैं। ये शुरुआत में दिखाई नहीं देती, धीरे धीरे लंबे तब बढ़ जाएगी तब जैसा दिखाई देता है। तो उस रिपोर्ट में ये भी देखा जाता है कि हमारा 60% से कम तो नहीं है। आदमी स्वस्थ होता है उसका 60% ब्लड एक बार में heart फेंक देता है, जितना भी ब्लड उसके अंदर आता है। तो कर्ड जो ब्लड है वो कहाँ कहाँ कैसे मूव कर रहा है, कितना जा रहा है, वो पूरा भी देखा जाता है 2D echo में, यानी कलर देखा जाता है। इस जांच से पहले आपको कौन-कौन सी बातों का ध्यान रखना है, तो स्पेशल कुछ पॉइंट नहीं है कि आपको करके आने, खाना खा के भी आ सकते हैं, आपकी रेगुलर कोई दवाई चल रही है तो आप वो ले सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बस कुछ चीज़ों को अवॉइड करना है, यानी आप स्मोकिंग, अल्कोहल लेते हो या आप तंबाकू जर्दा कुछ खाते हो, जिससे आपका वो चीज़ें आप अवॉइड करें। जिस दिन ये टेस्ट होना है वो खा के नहीं आए, क्योंकि आपका उस, उसकी वजह से आपका क्या हो सकता है, उस टेस्ट में कुछ चेंजेस आ सकती हैं, तो इस वजह से वो चीज़ अवॉइड करके आप आएँ। बाकी आप टेस्ट में आधा घंटे का समय लगता है, डॉक्टर करता है तो। कई बार ये टेस्ट जब करते हैं, देखो मैंने कहा कि ये heart है और heart की जैसे अगर बाहर से प्रोब लगा के देखेगा तो बाहर से दिखाई देगा, उसके अंदर की डेप्थ दिखाई देगा। एक साइड और होती है अंदर की तरफ जो आपको दिखाई नहीं दे रही, मेरा अंगूठे की साइड की है जो। अगर उसमें कभी-कभी डॉक्टर को डाउट होता है कि यार यहाँ कुछ हो सकता है और अच्छे से दिखाई नहीं दे रहा क्योंकि बीच में पसलियाँ आ रही हैं, है ना, बाहर से दिखाई नहीं दे रहा, तो एक मुंह के माध्यम से कैमरा डाला जाता है, क्योंकि जो heart की जो अंदर की लेयर होती है, अंदर की साइड जो आपका मेरा अंगूठा नहीं दिखाई दे रहा होगा, उस साइड जस्ट उसके पास में क्या होती है, हमारे खाना खाते हैं वो नली जो पेट में जाती है वो नली होती है, तो वो खाना खाने की नली में कैमरा डालता है और उस साइड से भी देख सकता है। हाँ, ये सबके नहीं किया जाता, जिसको अगर लगता है कि वहाँ कुछ है और देखना है, मुझे अच्छे से समझ में नहीं आ रहा बाहर से, तब वो चीज़ किया जाता है। उसके लिए हो सकता है आपको नींद की दवाई दी जा सकती है, एक गले में एक दवाई डाली जा सकती है जिसे हमें गले में इरिटेशन नहीं हो जब कैमरा डाले। एक तरह से एंडोस्कोपी का है, कोई साइड इफेक्ट नहीं होता, इसका कोई आपको कटफट कुछ नहीं लगाया जाता, बिल्कुल सा सिंपल है, आ, कोई दिक्कत नहीं आती इस टेस्ट कराने में। फिर आता है हमारा नेक्स्ट पॉइंट कि कितने में होता है। आ, कोई डॉक्टर हज़ार में भी कर देता है, कोई पंद्रह सौ में भी करता है, और एक जो अच्छे डॉक्टर होते हैं वो दो हज़ार के समथिंग, पच्चीस सौ के समथिंग इसके रुपए लेते हैं। तो ये अलग अलग जगह अलग अलग सिटी का थोड़ा सा है, पर हज़ार से दो हज़ार के बीच में लगभग ये टेस्ट हो जाता है। एक तरह से अल्ट्रासाउंड ही तो है ये टेस्ट। और एक चीज की मैं बात करूं, रिपोर्ट की बात करें तो रिपोर्ट में क्या-क्या आता है। जैसे आपका अल्ट्रासाउंड की तरह एक ग्राफ सा मिलता है, उसको आप कभी नहीं समझ पाओगे। उस रिपोर्ट में आपको कहीं स्पेशल लिखा है कि ये चीज़ आपकी एबनॉर्मल है, या आपका वाल्व ढंग से नहीं खुल रहे, या आपके heart में थोड़ा सा पानी बढ़ा हुआ है, या पानी सूख गया है, या आपका heart है ना, जैसे वो लिखा आएगा कि पचास परसेंट पंप कर रहा है या साठ परसेंट पंप कर रहा है, है ना, वेंट्रिकल फ्लो है ना, वो पचास परसेंट कर रहा है कि साठ परसेंट कर रहा है, अस्सी परसेंट कर रहा है। लगभग स्वस्थ आदमी, जैसे मैं स्वस्थ हूँ अभी, तो मेरा साठ परसेंट करना चाहिए। तो रिपोर्ट को ज़्यादा आप पढ़ने में कंफ्यूज मत हो। आप टेस्ट कराओगे तो मेरा मानना है कि आप कार्डियोलॉजिस्ट को ही आप दिखाएं रिपोर्ट को, क्योंकि कई बार आप कुछ और समझ लोगे और कहीं आपको टेंशन होना स्टार्ट हो जाएगी। और स्ट्रेस तो सबसे बेकार चीज़ है आपके heart के लिए। heart के लिए कोलेस्ट्रॉल को आप मेंटेन रखें। यदि आप अपने heart को मेंटेन रखना चाहते हैं, अपने आप को मतलब heart आपका अच्छे से काम करें, क्योंकि मेजर दुश्मन है कोलेस्ट्रॉल। तो कोलेस्ट्रॉल की रिपोर्ट लिपिड प्रोफाइल के नाम से कराई जाती है। वो रिपोर्ट कैसे पढ़ते हैं, रिपोर्ट के बारे में कैसे जानते हैं, उसका ऑलरेडी मैं वीडियो बना चुका हूँ। लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और लास्ट में आपको मिल जाएगा। मैं हूं मिस्टर श्याम एम्स हॉस्पिटल में। यदि आपको मेरे वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें।